Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी poem a photograph by Shirley Toulson. Shirley Toulson एक जर्नलिस्ट भी रह चुकी हैं एंड आपको ये जो पोएट का नेम है याद रखना है बिकॉज ये mcqs में पूछा जाएगा। तो आज जो हम पोएम करने जा रहे हैं ये पोएट का ट्रिब्यूट है टू हर मदर। उन्हें याद आता है कि कैसे उनकी मदर अपने बचपन की फोटोग्राफ को देखकर अपनी पुरानी मेमोरीज को रिलिव करती थी। तो अब इस पोएम में हम देखते हैं कि पोएट कैसे उन दिनों को याद करती हैं जब उनकी मदर ये सब करती थी, और अब जब उनकी मदर उनके साथ नहीं है तो उन्हें कैसा लगता है इस फोटोग्राफ को देखकर और क्या-क्या चीज़ें याद आती हैं। तो शुरू करते हैं। तो पोएम शुरू होती है, The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hand and she the big girl some 12 years or so. All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera, a sweet face, my mother's, that was before I was born, and the sea, which appears to have changed less, washed their terribly transient feet. पहले इसके वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं और उसके बाद इसका मतलब समझते हैं। तो जिस फोटोग्राफ की यहाँ पे बात हो रही है वो उस टाइम की है जब पोएट की मदर छोटी होती थी एंड वो अपनी कजन्स के साथ पे बीच पे गए थे मस्ती करने के लिए। तो ये जो फोटोग्राफ है वो कैप्चर करती है उन सारी चीज़ों को, वहाँ की सराउंडिंग्स को, कैसे उन्होंने कपड़े पहने थे, इन सब चीज़ों को। तो समझते हैं वर्ड मीनिंग्स के साथ इसका मतलब। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. यानी कि ये जो पीस ऑफ फोटोग्राफ है ये दिखाता है उनको, किनको, उनकी मदर को और उनको भी कि किस तरीके से ये जो दो गर्ल कजन्स थी ये गई थी पैडलिंग या they were walking through water. कहाँ पे? बीच पे। Each one holding one of my mother's hand and she the big girl some 12 years or so. और इन दोनों कजन्स ने किसका हाथ पकड़ा है? इन दोनों कजन्स ने पोएट की मदर का हाथ पकड़ा है क्योंकि वो सबसे बड़ी थी, she was 12 years. अब क्या कहती है नेक्स्ट वो? All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera. तो ये तीनों लड़कियां उस टाइम पे जब बीच पे मस्ती कर रही थी तो काफ़ी हवा चल रही थी वहाँ पे, एंड इसीलिए जब वो स्माइल कर रही थी कैमरा की तरफ देख के तो विंड की वजह से उनके जो बाल हैं उनके फेस पे आ रहे थे, but still they were smiling क्योंकि वो एंजॉय कर रही थी। Next, a sweet face my mother's that was before I was born. तो पोएट कहती हैं कि मेरी मदर बचपन में काफ़ी स्वीट दिखती थी before I was born. Next, and the sea which appears to have changed less washed their terribly transient feet. तो ये लास्ट टू लाइंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे वो एक कॉन्ट्रास्ट दिखा रही हैं एक चीज़ जो कि परमानेंट है और एक चीज़ जो कि बदलती रहती है, इन दोनों के बीच में। जैसे कि यहाँ पे वो बात कर रही हैं कि सी के बारे में, सी जो है इतनी चेंज नहीं करती है ना, उसमें जो चेंजेस आते हैं वो हम देख नहीं सकते क्योंकि बहुत कम होते हैं वो। वहीं अगर हम बात करें ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स बदलते हैं, नई नई जगहों पे जाते हैं, तो इस तरीके से हमारा जो नेचर चेंज होता रहता है, यानी कि हमारा जो नेचर है वो परमानेंट नहीं होता अगर हम उसको कंपेयर करें सी से। तो यही बता रही है यहाँ पे पोएट भी कि ये जो कॉन्ट्रास्ट है कि जो सी है, जो कि परमानेंट सी है, वो उनके इम्परमानेंट फीट को टच कर रही है। तो यहाँ पे ये कॉन्ट्रास्ट ड्रॉ करती हैं। अब ये तो था आपका फर्स्ट स्टैंजा। ट्रांजिएंट का मतलब आपने देख लिया, that is lasting for a short time. अब देखते हैं सेकंड स्टैंजा। तो देखो फर्स्ट स्टैंजा में तो पोएट ने हमें बताया कि इस फोटोग्राफ के अंदर कौन लोग हैं और वो वहाँ पे क्या कर रहे हैं। एंड अब जो हम सेकंड स्टैंजा पढ़ने वाले हैं, इसमें वो बताती हैं कि उनकी मदर जब अपनी फोटो को देखती हैं ट्वेंटी थर्टी इयर्स लेटर, तो उनका रिएक्शन क्या होता है। तो ये जो उनका रिएक्शन है वो यहाँ पे डिफाइन करती हैं। तो क्या कहती हैं वो, some twenty thirty years later she laugh at the snapshot. तो जब वो छोटी थी उसके ट्वेंटी थर्टी इयर्स बाद, उस सी हॉलीडे के ट्वेंटी थर्टी इयर्स बाद जब उनकी मदर अपनी फोटो देखती हैं, तो स्नैपशॉट का मतलब फोटोग्राफ, तो वो हंसती हैं और क्या बोलती हैं, see Betty and Dolly she'd say and look how they dressed us for the beach. तो वो कहती हैं देखो बेटी और डॉली को, वो जो दो गर्ल कजन्स थी उन्हें, एंड देखो हमें किस तरीके से तैयार करते थे बीच के लिए। And then she says the sea holiday was her past, mine is her laughter. तो यहाँ पे दो पास्ट की बात हो रही है। इस सी हॉलीडे को याद करना, इस सी हॉलीडे की मेमोरीज जो है ऑब्वियसली अब ये पास्ट हो चुकी है, पास्ट में रह गया ये। क्यों? क्योंकि उनकी मदर उनको देखती थी, उसकी फोटोग्राफ को देखकर याद करती थी, तो उनके लिए पास्ट क्या हुआ, ये सी हॉलीडे। एंड पोएट के लिए पास्ट क्या हुआ, पोएट के लिए पास्ट हुआ अपनी मदर का रिएक्शन देखना कि कैसे वो इस फोटो को देखती थी और हंसती थी। तो उनकी मदर का हंसना उनके लिए एक पास्ट हुआ। क्यों? क्योंकि अब उनकी मदर इज नो मोर। तो यहाँ पे दो पास्ट की बात हो रही है, एक मदर का पास्ट जो कि सी हॉलीडे था, एंड जो पोएट है उनका पास्ट, अपनी मदर के साथ बैठना और अपनी मदर की हंसी जो है उसको देखना, उनका पास्ट था। अब लास्ट लाइन यहाँ की बहुत इंपॉर्टेंट है, both wry with the laboured ease of loss. Laboured ease of loss, wry का मतलब क्या होता है? राय का मतलब होता है डिसअपॉइंटेड। पोएट और उनकी मदर दोनों डिसअपॉइंटेड हैं। क्यों? क्योंकि इवन दो जो पोएट है उन्हें ऐसा लगता है कि ये जो लॉस है डेफिनेटली उनके लिए बहुत बड़ा है, लूजिंग हर मदर उनके लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा लॉस है, लेकिन फिर भी टाइम जो है वो इतनी आसानी से चला गया। इसीलिए यहाँ पे लेबर्ड और ईज दोनों ऑपोजिट वर्ड है, ऑक्सीमोरॉन है यहाँ पे यूज किया गया। लेकिन ये क्या शो करता है कि टाइम, चाहे वो कितना डिफिकल्ट टाइम था उनके लिए, मदर के लिए अपने जो चाइल्डहुड था वो चला गया, तो उनके लिए ये बात अभी तक बहुत डिफिकल्ट थी बिलीव करनी। क्यों? क्योंकि उनको याद आती थी अपने पास्ट की। एंड वहीं अगर हम बात करें पोएट की, तो पोएट को भी ऐसा लगता है कि मेरी मदर अब मेरे साथ नहीं रही हैं, लेकिन फिर भी ये जो टाइम है ये इतनी जल्दी चला गया। तो लेबर्ड ईज ऑफ लॉस का मतलब यही हुआ। लॉस यहाँ पे क्या है, पोएट के लिए ये जो टाइम है और उनकी मदर है, एंड जो मदर है उनके लिए ये लॉस क्या है, अपना जो चाइल्डहुड है उसको जाते हुए देखना, उसकी जो मेमोरीज है अब उनके दिमाग में वही रह गई थी। तो ये मतलब हुआ लेबर्ड ईज ऑफ लॉस का। अब देख लेते हैं लास्ट स्टैंजा को। तो लास्ट स्टैंजा पे आते हैं। Now she's been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstance there is nothing to say at all. It's silence silences. तो लास्ट स्टैंजा में पोएट कहती हैं कि इस पर्टिकुलर फोटो में जो एज थी उनकी मदर की 12 इयर्स थी, तो अब उनकी मदर को गए हुए भी, एक्सपायर हुए भी 12 इयर्स हो चुके हैं। तो यहाँ पे वो कहती हैं एट दिस सर्कमस्टांस, यानी अब उनके पास कुछ नहीं है कहने के लिए। उनको ऐसा लगता है it's silence silences. Silence silences यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन का यूज हुआ है, अगर आप ध्यान से देखोगे। क्यों? क्योंकि साइलेंस की भी एक अपनी साइलेंस यहाँ पे दिखाई गई है। साइलेंस क्यों है? क्योंकि उनकी मदर नहीं है। तो जो डेथ की साइलेंस है पहली बात तो उसकी हो रही है, और दूसरी साइलेंस क्या है, ये साइलेंस है उस लॉस की जो उनने एक्सपीरियंस किया उनकी मदर के डेथ के बाद। तो इट्स साइलेंस साइलेंसेस, यानी कि साइलेंस की भी यहाँ पे एक अपनी साइलेंस है जो वो यहाँ पे एक्सपीरियंस करती हैं। तो यही कहती हैं इन द थर्ड स्टैंजा वो, जब वो अकेले यहाँ पे बैठती हैं और अपनी मदर की इस फोटोग्राफ को देखती हैं। तो अगर हम इस पोएम की बात करें तो यहाँ पे तीन फेजेस की बात हो रही है। फर्स्ट फेज तो ये है जब वो अपनी मदर की इस फोटोग्राफ को डिस्क्राइब करती हैं कि किस तरीके से उस टाइम पे उनकी मदर सी हॉलीडे पे गई थी, क्या-क्या किया उन्होंने वहाँ पे, इस फोटोग्राफ का डिस्क्रिप्शन। सेकेंड फेज में हम देखते हैं उनकी मदर का रिएक्शन अपनी इस पुरानी फोटो के साथ। तो उस टाइम पे उनकी मदर भी होती हैं और वो भी होती हैं। और जो थर्ड फेज है यहाँ पे हम देखते हैं जो पोएट है वो अकेली हैं, उनकी मदर उनके पास नहीं है, तो उनका रिएक्शन क्या है? उनका रिएक्शन क्या है? शी इज साइलेंट, क्योंकि उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। There is silence because of death and silence because of loss. तो यहीं पे ये जो पोएम है वो खत्म हो जाती है।
तो अब हम देख लेते हैं कि इसमें कौन से पोएटिक डिवाइसेस यूज हुए हैं। तो ये तीन पोएटिक डिवाइसेस हैं जो इस पोएम में यूज हुए हैं। फर्स्ट है एलिट्रेशन, जो आप फर्स्ट स्टैंजा में देख सकते हैं, जहाँ पे वो लिखती हैं टेरिबली ट्रांजिएंट, दोनों टी से ही शुरू होते हैं। सेकंड स्टैंजा में हम देखते हैं ऑक्सीमोरॉन का एग्जाम्पल, जहाँ पे हम देखते हैं कौन से वर्ड, लेबर्ड ईज, दोनों ऑपोजिट हैं लेकिन एक साथ यूज किए गए हैं। एंड लास्ट में हम देखते हैं पर्सोनिफिकेशन लास्ट स्टैंजा में, जहाँ पे वो साइलेंस को भी एक साइलेंस जो है वो ग्रांट करती हैं। ठीक है, तो ये तीन जो लिटरेरी डिवाइसेस या पोएटिक डिवाइसेस हैं जो आपकी इस पोएम में यूज किए गए हैं। तो ये तो थी आपकी poem a photograph by Shirley Toulson. हमने देखी उसकी लाइन बाय लाइन समरी, हमने वर्ड मीनिंग्स देखे और उसके पोएटिक डिवाइसेस देख लिए। That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.